नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का AYfi online classes में। SSC GD 2024 के लिए आपका hindi का टेस्ट, जिसमें आपके लिए इंपॉर्टेंट आपकी रोजाना क्लास होती है, रोजाना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं आपके, याद रखना है SSC GD के लिए। इसमें आज की क्लास में हम hindi के लिए सुपर ट्वेंटी क्वेश्चन करने वाले हैं, जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपका होता है उसमें क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। इस सभी बीस क्वेश्चन को आप अपने टेस्ट के रूप में अवश्य लगाएं। आप बीस क्वेश्चनों में से कितने सही कर पाते हैं, आप अपना स्कोर जरूर लिखा करें कमेंट में। देखिए ये हमारा वीडियो नंबर सोलहवां है। अब तक हमने पंद्रह शिफ्टों को कंप्लीट कर लिया है। आपके hindi टेस्ट के पंद्रह शिफ्टों में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी को आपको वीडियो में आपको करा दिया है। यदि आपने उनको नहीं देखा, जाके चैनल पर जाके जरूर देख लेना, सभी क्लासें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। सेशन यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, जो नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये हमारा क्वेश्चन पेपर है जो आपकी आज की हम बात करेंगे। सात तारीख को आपको सात फरवरी को आपको जो क्वेश्चन पेपर हुआ था दो हज़ार तेईस में, ये हमारा शिफ्ट नंबर आपका फोर है, शिफ्ट आपका फोर है। देख सकते हैं सवा पाँच से सवा छः का ये क्वेश्चन पेपर है। इसे हम सॉल्व करेंगे। सभी सेशन में जुड़ जाएं, सभी सेशन को शेयर कर दें। चलिए शुरू करें फर्स्ट क्वेश्चन से। सभी का आंसर आपको करना है, टेस्ट के रूप में लगाना है इसे। पहला क्वेश्चन है, आज राकेश ने अपनी दुकान का श्री खाली स्थान किया, रिक्त स्थान की पूर्ति उचित शब्द चुन करके आपको करना है। बताइए क्या किया था, आंसर क्या जाएगा बताइए, करिए। तो याद रखना, आज राकेश ने अपनी दुकान का श्री, ये आंसर क्या जाएगा इसमें, श्री गणेश किया, यानी कि किसी काम को शुरू करने से पहले गणेश जी की पूजा की जाती है ना, तो श्री गणेश किया, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। इसका तो वैसे भी आपको अंदाजा होना चाहिए, तीसरे नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सही प्रश्न नंबर दूसरा, दिए गए वाक्य में वाक्य के रेखांकित शब्द को उचित विकल्प से अपरिवर्तित करें, यानी कि महासागर पर पुल बन जाने पर रावण को आश्चर्य हुआ, इसका परिवर्तित आपको लिखना है, उचित विकल्प से परिवर्तित करना है इस रेखांकित शब्द की। आश्चर्य की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं बताइए, आंसर करिए, क्या लिख सकते हैं, यानी कि आपका सही आंसर की जगह याद रखना है, महासागर पर पुल बन जाने पर रावण को क्या हुआ, याद रखना है क्या हुआ, विस्मय हुआ। यहाँ पर क्या जाएगा आपका विस्मय, याद रखना है विस्मय हुआ। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का आंसर, राइट आंसर। अगला क्वेश्चन बताइए, प्रश्न निम्नलिखित वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द आपको चुनना है। जो व्यक्ति अच्छे आचरण वाला हो, ये वाक्यांश है, इसके लिए एक सार्थक शब्द आप चुनिए। जो व्यक्ति अच्छे आचरण वाला हो उसे क्या कहेंगे, सदाचारी। क्या कहा जाएगा उसे, सदाचारी, याद रखना है। आंसर हो जाएगा आपका सदाचारी, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन बनता है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर करिएगा सभी। प्रश्न है, गंगा का जल अत्यंत पावन है। गंगा का जल अत्यंत पावन है, गागन गंगा है जो आपकी एक रेखांकित शब्द है, उस रेखांकित शब्द के के लिए उचित पर्यायवाची शब्द आपको विकल्पों में से चुनना है। इस रेखांकित शब्द के लिए उचित पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा गंगा के लिए, बताइए। तो गंगा यानी कि देव नदी, गंगा के लिए क्या हो जाएगा देव नदी, इसका उचित पर्यायवाची शब्द हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर आपका सही हो जाएगा देव नदी, आप सभी याद रखेंगे भाई, देव नदी आपकी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, सभी को याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला प्रश्न है मिश्र वाक्य आपको दिया हुआ है, याद रखना है मिश्र वाक्य आपको दिया हुआ है। लोग समझते हैं कि तुम मूर्ख हो, निम्नलिखित विकल्पों में से इस वाक्य के लिए कौन सा एक उचित सरल वाक्य होगा, बताएं। एक सरल वाक्य में इसे परिवर्तित करना है मिश्र वाक्य, बताइए। देखिए लोग समझते हैं कि तुम मूर्ख हो, इसके लिए इस वाक्य के लिए कौन सा एक उचित सरल वाक्य होगा वह आपको छांटना है। तो लोग तुम्हें मूर्ख समझते हैं, लोग तुम्हें, तुम मूर्ख हो लोग समझते हैं, ये आपका मिश्र वाक्य नहीं, सरल वाक्य नहीं होगा। मूर्ख लोग समझते हैं, ये भी आपका गलत है। मूर्ख लोग समझते तुम्हें, ये भी आपका गलत हो जाएगा। सरल वाक्य में परिवर्तन करवा रहा है तो लोग तुम्हें मूर्ख समझते हैं, ये आपका सरल वाक्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर आपका सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन करिएगा, बताइए निम्नलिखित वाक्य के रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त मुहावरा कौन सा होगा। आपको मुहावरा आपको चुनना है। इस पद पर पहुंचने से पहले उसे बहुत खाली स्थान है, बताएं। इस पद पर पहुंचने से पहले उसे बहुत क्या हो जाएगा, बाजी मारना, पापड़ बेलने पड़े, यानी कि क्या कहेंगे, पापड़ बेलने पड़े। कहते हैं ना कि भाई मैं इस पद के लिए, इस पद पर पहुंचने के लिए बहुत मेहनत की, यानी कि पापड़ बेलने पड़े। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। यहाँ पर क्या जाएगा आपका, पापड़ बेलने पड़े, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर सात हमारा प्रश्न, निम्न में से कौन सा वाक्य संबोधन कारक का उदाहरण नहीं है, बताइए। संबोधन संबोधन कारक का उदाहरण नहीं है, उसे आपको छांटना है। अजीत तुम उसे क्या मारोगे, बताइए क्या आंसर क्वेश्चन का, बताइए सभी सभी आंसर करिएगा भाई। कौन सा वाक्य संबोधन कारक का उदाहरण नहीं है? देखिए संबोधन कारक याद रखना है। अजीत तुम उसे क्या मारोगे। आलोक माँ के लिए दवाई लाया, अरे भाई वहाँ यहाँ आओ, हे भगवान तुम तू सबका भला कर। तो इसमें संबोधन कारक का यानी कि आलोक माँ के लिए दवाई लाया, ये किसी का संबोधन कारक के लिए उदाहरण नहीं है। बाकी अजीत तुम उससे क्या मारोगे, ये संबोधन कर रहा है। अरे भाई यहाँ यहाँ आओ, इसमें भी संबोधन कारक चिन्ह का प्रयोग है। अरे भगवान तुम सबका भला कर, ये भी संबोधन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही होगा। ये इसमें संबोधन कारक का उदाहरण कौन सा नहीं है, आलोक माँ के लिए दवाई लाया, ये आपका सही आंसर होगा क्वेश्चन का, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन बताइए, प्रश्न है निम्नलिखित वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया शब्द है? बताइए, क्रिया शब्द आपको छांटना है। मैंने आशा को मीनार दिखाई, इनमें से क्रिया शब्द कौन सा बताएं? बताइए, मैंने आशा को मीनार दिखाई, इसमें क्रिया शब्द कौन सा हो जाएगा? देखिए दिखाना, ये आपका ये जो दिखाया है ये आपकी क्या है, क्रिया, कौन सा जाएगा, क्रिया शब्द आपको हो जाएगा दिखाया, याद रखना दिखाई। ऑप्शन नंबर तीसरा आपके क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, याद रखने। अगला क्वेश्चन बताइए, प्रश्न जो किए जाने योग्य हो इस वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द आप चुनिए। जो किए जाने योग्य हो उसके लिए सार्थक शब्द क्या हो जाएगा, करणीय। क्या कहेंगे उसे, करणीय कहेंगे। ऑप्शन फर्स्ट आपका सही होगा, करणीय। अगला क्वेश्चन, प्रश्न निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य बताएं। इनमें से आपको बताना है शुद्ध वाक्य कौन सा हो जाएगा। करिए आंसर करिए सभी, क्या आंसर होगा इनमें से आपसे पूछा गया है, शुद्ध वाक्य आपसे पूछा गया है भाई, तो शुद्ध वाक्य कौन सा हो जाएगा? देखिए दीपक गाय चारता है, यहाँ पर आपका अशुद्ध है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट तो आपका गलत हो गया। दीपक गाय चराता है, बिल्कुल सही है जी। दीपक गाय चरता है, ये भी गलत है। दीपक गाय चरत है, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही होगा, दीपक गाय चराता है। ऑप्शन नंबर सेकंड आपके क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, सभी याद रखेंगे भाई। अगला क्वेश्चन आंसर करिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनेकार्थी शब्द है बताएं। इनमें से आपको बताना है इनमें से कौन सा वह कौन सा शब्द है जो आपका एक अनेकार्थी शब्द के अंतर्गत आता है। गुलाब, बेला, चमेली या फिर रात रानी। अनेकार्थी शब्द आपसे पूछा गया है, तो अनेकार्थी शब्द आपसे पूछा गया है, देखिए याद रखना है बेला, ये क्या हो जाएगा, अनेकार्थी शब्द बेला आपको सही हो जाएगा क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सेकंड याद रखना है, करेक्ट आंसर होगा सेकंड नंबर। अगला क्वेश्चन बताइए, आंसर करिए। प्रश्न निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित शब्द के विलोम शब्द का प्रयोग करके रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। आपको इस वाक्य में रेखांकित शब्द के विलोम शब्द का प्रयोग करना है और आपके करके रिक्त स्थान की आपको पूर्ति करना है। दुराचार से व्यक्ति का खाली स्थान नष्ट हो जाता है, बताइए। दुराचार से, बताइए, दुराचार से व्यक्ति का क्या नष्ट हो जाता है? सदाचार। क्या हो जाता है? सदाचार नष्ट हो जाता है, याद रखना है। ऑप्शन नंबर फोर में आप दे रखा है, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट प्रश्न हमारा, रमेश की माँ को गंभीर बीमारी है, ये आपको वाक्य दे रखा है। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है इसमें से बताइए। रमेश की माँ को गंभीर बीमा, बीमारी है, बताइए कौन सा इसमें अशुद्ध वाक्य है, अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताएं। आंसर करिएगा, क्या आंसर क्वेश्चन का।
देखिए ये बीमारी, ये आपका क्या अशुद्ध वाक्य हो जाएगा, यानी अशुद्ध वर्तनी वाला ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही होगा, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही होगा, अशुद्ध है। अगला क्वेश्चन, प्रश्न है वाक्यांशों और उनके लिए एक शब्द का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म अशुद्ध है बताएं। वाक्यांश और उनके लिए एक शब्द का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म अशुद्ध होगा, तो कौन सा हो जाएगा? देखिए लेने की इच्छा लिप्सा, जो किसी से जीता न जा सके अजय कहते हैं। सात दिन का समूह सप्ताह होता है। नाप तोल कर खर्च करने वाला मितभाषी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर फोर आपका सही होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन अगला बताइए। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से क्या मान का अर्थ नहीं है बताना है। इनमें से मान का अर्थ कौन सा नहीं होगा बताइए उसे। आप सभी को आंसर करना भाई। तो आंसर कौन सा होगा? मान का, यानी कि आपके मान का अर्थ इज्जत होता है, अभिमान, सम्मान, ये सभी मान के अर्थ हैं। श्रेष्ठ आपके मान का अर्थ नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सेकंड तीसरा आपका सही आंसर क्वेश्चन का याद रखना है, ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। ये आपका गद्यांश दे रखा है, इसको आंसर करना है। देखिए कविता बनाना खालिस्तान नहीं है, ये आपका फर्स्ट खालिस्तान आपको दे रखा है। कविता बनाना क्या नहीं है? कठिन, मुश्किल, खेल या फिर नामुमकिन बताइए। तो कविता बनाना क्या नहीं है? खेल नहीं है भाई, कविता बनाना खेल नहीं है। ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही हो जाएगा क्वेश्चन का आंसर याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन खालिस्तान को बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके गद्यांश में। चलिए प्रश्न है, यह भगवान द्वारा मिला खालिस्तान है, क्या मिला? श्राप, वरदान, बद्दुआ या फिर अभिशाप। ये भगवान द्वारा मिला क्या वरदान, क्या करें इसके वरदान की बात कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर सेकंड आप सही हो जाएगा क्वेश्चन का। आप यानी कि यह भगवान द्वारा मिला वरदान है, या यह गुण अनेक लोगों में होता है, यह याद रखना है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की ओर करते हैं। चलिए नेक्स्ट है, यह गुण अनेक लोगों में होता है, खालिस्तान उन्हें इसका बोध नहीं होता। यानी कि यह गुण उनके अनेक लोगों में होता है, परंतु यहाँ पर क्या जाएगा, परंतु उनके उन्हें इसका बोध नहीं होता है। ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही होगा, परंतु याद रखना है। तीसरा नंबर ऑप्शन आपका सही आंसर क्वेश्चन का याद रखेंगे। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उन्नीसवां प्रश्न आपको इसे सॉल्व करना है। खालिस्तान बना है, परंतु यहाँ पर आपका आया था परंतु उन्हें इसका बोध नहीं होता है। सही खालिस्तान मिलने पर उनकी सोई हुई काव्य प्रतिभा जाग उठती है। क्या बताइए?
सही क्या बोल जाएगा? सही अवसर, सही अवसर मिलने पर उनकी सोई हुई काव्य प्रतिभा जाग उठती है। अवसर ऑप्शन नंबर सेकंड में दे रखा है, करेक्ट आंसर होगा सेकंड नंबर ऑप्शन आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन खालिस्तान अंतिम है आपका बीसवां क्वेश्चन। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी वीडियो को लाइक कर देंगे। जो नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सेशन को शेयर करें। आपकी रोजाना क्लास होती है। देखिए अगला अगला खालिस्तान है, अतः अध्यापकों को खालिस्तान बनता है। अध्यापकों को क्या बनता है? योग्यता, कर्तव्य, काम नहीं, कर्तव्य, यानी कि कर्तव्य बनता है भाई। आपके अध्यापकों का क्या है? कर्तव्य बनता है कि वे बच्चों की काव्य प्रतिभा के विकास का उपाय करें। केवल यह कहने पर ही कि बारिश पर कविता बनाओ, विद्यार्थी कुछ भी नहीं कर सकता। ऑप्शन नंबर कौन सा जाएगा? सेकंड आपको होगा कर्तव्य, याद रखना। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। तो ये थे आज के 20 क्वेश्चन। आपने 20 क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन सही कर पाए हैं आप अपना कमेंट में स्कोर जरूर लिखा करें। आपकी रोजाना क्लास आती है ये आपके 4 पीएम पर, याद रखना। ये आपकी हिंदी के 20 क्वेश्चनों की सुपर 20 क्वेश्चनों की आपकी क्लास 4 पीएम पर आपकी क्लास होती है। रोजाना 4 पीएम पर आप इस क्लास को देखा करें। और सुबह आपकी साढ़े दस बजे आपकी GK की 20 सुपर 20 क्वेश्चनों की GK की क्लास होती है, उसे भी देखा करें। और साढ़े आठ पर आपकी reasoning की होती है। सभी क्लासें आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसी के साथ सभी सेशन को शेयर कर देना, नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑल होना चाहिए, वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास में पहुंच सके। धन्यवाद।